जय हिंद साथियों, नमस्कार। abhay excel computer लाया है आप सभी के लिए सुबह सुबह धमाकेदार प्रश्नों के साथ ट्रिपल सी की रिवीजन क्लास। जी हां दोस्तों, हर सुबह ट्रिपल सी की रिवीजन क्लास होगी जहां पर आपको मिलेंगे ट्रिपल सी एग्जाम के धमाकेदार प्रश्न। साथ ही साथ एग्जाम से पहले आप abhay excel computer की ट्रिपल सी की 1100 प्रश्नों की महामैराथन क्लास को देखना मत भूलिएगा, क्योंकि वह एकमात्र क्लास आप सभी को ट्रिपल सी एग्जाम टॉप कराने में सक्षम है, तो उसे आप जरूर देख लीजिएगा। और Libreoffice के बहुत सारे प्रश्न एग्जाम में देखने को मिलते हैं, इसीलिए कंप्लीट मैंने Libreoffice की महामैराथन क्लास करा दी है, उसे भी आप देख लीजिएगा। जिन्हें भी ई बुक की आवश्यकता है, हमारी नई ई बुक आप सभी के लिए आ चुकी है, जिस पर प्रेजेंट टाइम पर भारी डिस्काउंट चल रहा है। वीडियो के नीचे लिंक दी गई है, वहां से आप विजिट करिए, डाउनलोड करिए और ट्रिपल सी एग्जाम को टॉप करिए। साथ ही साथ मॉक टेस्ट के लिए विजिट कर लीजिए W W W dot abhay excel dot com. दीजिए टेस्ट, बनाइए खुद को बेस्ट। तो चलिए शुरू करते हैं आज की एक क्लास। पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, कर्सर के बाद टेक्स्ट लिखने के लिए वीआई एडिटर में किस कमांड का उपयोग करते हैं? To write text after the cursor the command in VI editor is used. Triple C की महामैराथन क्लास में ये क्वेश्चन मैंने कराया हुआ है और एग्जाम में काफी पूछा जाता है। आज एग्जाम में पूछा गया था, अमित सिंह जी ने भेजा था कि कर्सर के बाद टेक्स्ट लिखने के लिए वीआई एडिटर में हम किस कमांड का उपयोग करेंगे। दो चीजें होती हैं, एक लाइन के लास्ट में लिखने के लिए और एक यहां पर पूछा गया है कर्सर के लास्ट में लिखने के लिए, और फर्क बस कैपिटल और स्मॉल का है। तो यहां पर क्या होगा इसका राइट आंसर बताइए। इन सभी क्वेश्चंस को आप मॉक टेस्ट के रूप में लेते रहिए और कमेंट बॉक्स में आंसर देते रहिए। वीडियो के लास्ट में आप जरूर बताइएगा कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट स्मॉल ए। ठीक है, तो दो क्वेश्चन यहां से बनते हैं कि एक लाइन के लास्ट में अगर पूछता है तो वहां पर कैपिटल ए हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा, यहां पर कर्सर पूछा था तो स्मॉल ए, और लाइन के बाद में पूछता है तो कैपिटल ए, और ये दोनों क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो दोनों को आप याद रखिएगा, कंफ्यूज नहीं होना है आपको। अब नेक्स्ट, क्या केवल ऑड पेज को कमांड से प्रिंट किया जा सकता है? आज का जो एग्जाम था उसमें Libreoffice के काफी सारे क्वेश्चंस देखने को मिले थे, इसीलिए Libreoffice को आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा, एग्जाम में उससे काफी सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो यहां पर पूछा गया है कि केवल ऑड पेज या फिर इवन पेज भी आपसे पूछ सकता है कि क्या सिर्फ और सिर्फ हम इवन पेज को प्रिंट कर सकते हैं। तो ये बिल्कुल आपका सही है, वहां पर आपको फीचर मिल जाता है, आप सम और विषम पेजों को अलग-अलग प्रिंट कर सकते हैं।
जब राइटर मैंने पढ़ाया था तो वहां पर प्रिंटर की सेटिंग से ओपन करके आपको दिखाया था कि कैसे आप all page, custom page, odd page, even page को प्रिंट कर सकते हो। अब नेक्स्ट, हार्डवेयर का वह टुकड़ा जो कंप्यूटर के डिजिटल सिग्नलों को परिवर्तित करता है, जो टेलीफोन लाइनों की यात्रा कर सकता है, उसे क्या कहते हैं? कल ही मैंने एक 100 क्वेश्चन की मैराथन क्लास कराई थी और उसमें ये क्वेश्चन आपको बताया था और सेम टू सेम ऐसे ही क्वेश्चन आज एग्जाम में पूछा गया था। तो आप सभी लोग आंसर दीजिए, क्या होगा इसका राइट आंसर? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी मॉडम। मॉडम एक ऐसी डिवाइस है जो क्या करती है, कंप्यूटर के डिजिटल सिग्नल को परिवर्तित करती है और टेलीफोन लाइनों पर यात्रा कर सकती है। मींस टेलीफोन लाइनों पर किसका उपयोग होता है, तो मॉडम का उपयोग होता है। मॉडम से संबंधित triple c exam में कई सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे कि मॉडम कैसा डिवाइस है, तो मॉडम एक आईओ डिवाइस है। आईओ का मतलब इनपुट आउटपुट, नोट कर लीजिएगा, आज भी इनपुट आउटपुट डिवाइस है। मॉडम का अन्य नाम क्या है, तो मॉडम को मॉड्यूलेटर, डीमॉड्यूलेटर के नाम से जाना जाता है। मॉडम एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में और डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट करने का काम करता है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अब next, equal 25 divide by 32 minus 16 multiply 2 का मान क्या होगा? कल ही मैंने आपको बताया था कि Libreoffice कैल्क से संबंधित काफी सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। यहां पर कैल्क ओपन कर लेते हैं और विद प्रैक्टिकल आपको दिखाते हैं कि आप इसको Libreoffice कैल्क में कैसे सॉल्व कर सकते हो और एग्जाम में तो आपको ओरली सॉल्व करना है और वहां पर आप कैसे इसको ओरल सॉल्व करोगे। यहां पर जो हमारा क्वेश्चन है वो क्या है, जूम कर लेते हैं। Equal 25 divide bracket 32 minus 16 multiply 2 bracket close. अगर यहां पर ब्रैकेट के अंदर जो वैल्यू है 16 को 2 से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, 32 आएगा। मीन्स यहां से ये आपका बन जाएगा इक्वल 25 ब्रैकेट 32 माइनस 32। अब 32 में से 32 आप माइनस कर दोगे तो 0 आ जाएगा। एक क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि जब आप Libreoffice कैल्क का उपयोग करते हैं वहां पर किसी भी वैल्यू को 0 से डिवाइड करते हैं तो उसका आंसर क्या होगा, तो उसका आंसर यही होता है हैश div oblique 0 और एक्सक्लेमेटरी सिंबल। ठीक है, तो ये आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट। ठीक है, ओके। अब नेक्स्ट, डेटा संचारित करने के लिए आईएसपी द्वारा उपयोग किया जाने वाला माध्यम कौन सा है? देखिए, तीन माध्यम उपयोग होते हैं आईएसपी द्वारा डेटा संचार करने के लिए। सबसे जो फेमस माध्यम है नेटवर्किंग डिवाइस के अंतर्गत मॉडम को कहा जाता है। मॉडम से बहुत आसानी से डाटा को हम शेयर कर देते हैं। अब यहां पर पूछा है कि डेटा संचारित करने के लिए आईएसपी द्वारा उपयोग किया जाने वाला माध्यम क्या है। तो सिक्स चैप्टर के अंतर्गत आपने पढ़ा है कोएक्सियल केबल के बारे में, फाइबर ऑप्टिकल केबल के बारे में, यूटीपी के बारे में, एसटीपी के बारे में। ये सभी आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि डेटा का जो संचरण है वो six chapter introduction to internet and W W W के अंतर्गत मिलता है। यहां पर आपके ऑप्शन हैं ultra high frequency radiation, copper wire, copper तार आप सभी जानते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पल्सेस या सैटेलाइट ब्रॉडबैंड। तो बताइए डाटा संचारित करने के लिए आईएसपी किसका उपयोग करता है? अब कभी-कभी triple c exam में पूछ लेता है कि आईएसपी का फुल फॉर्म क्या है, तो आईएसपी का फुल फॉर्म होता है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। क्या होता है? इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, नोट कर लीजिएगा। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कॉपर वायर के माध्यम से यहां पर डेटा संचार होता है। कॉपर वायर के अंतर्गत ही आप देखें तो कोएक्सियल केबल वगैरह आपकी आ जाती हैं। अब नेक्स्ट, इंटरनेट क्या है? Set of interconnected network, software program, collections of website या फिर सर्च इंजन। समय कम था तो जैसे ही क्वेश्चन मिला वैसे ही हमने यहां पर लिख दिया है। इंटरनेट क्या है? एक इंटरकनेक्टेड नेटवर्क का सेट होता है, एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम होता है, वेबसाइटों का संग्रह है या फिर सर्च इंजन है। इंटरनेट नेटवर्कों का नेटवर्क होता है, मींस इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? A set of interconnected network. याद कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। Collections of web pages, web पेजों का जो संग्रह है वो वेबसाइट कहलाता है। तो कभी-कभी triple c exam में पूछ भी लेता है कि वेब पेजों का संग्रह क्या कहलाता है, तो उसे वेबसाइट कहते हैं। अब next, is Internet Explorer web browser? क्या इंटरनेट एक्सप्लोरर एक वेब ब्राउजर है, ट्रू या फॉल्स? जो हमारी 2000 क्वेश्चंस की ई बुक है जिसकी लिंक वीडियो के नीचे दी गई है, वहां पर आपको मैंने वेब ब्राउजर के बारे में पढ़ाया है, जहां पर इंटरनेट एक्सप्लोरर क्या है, कब डेवलप हुआ, किसने डेवलप हुआ, या गूगल क्रोम के बारे में, मोजिला फायरफॉक्स के बारे में, सब कुछ आपको टॉपिक टू टॉपिक वहां पर दे रखा है। तो बिल्कुल सही है, इंटरनेट एक्सप्लोरर आपका एक वेब ब्राउजर है। एक क्वेश्चन triple c exam में इससे संबंधित यह भी पूछा जाता है कि इंटरनेट एक्सप्लोरर को किसने डेवलप किया, तो माइक्रोसॉफ्ट ने डेवलप किया, और कब किया, तो 1995, 1995 में डेवलप हुआ था। किसने किया था? माइक्रोसॉफ्ट, ठीक है।
जब आप विंडोज 7 का उपयोग करते थे तो वहां पर आपको ये मिलता था इंटरनेट एक्सप्लोरर। प्रेजेंट टाइम पर आपको मिलता है माइक्रोसॉफ्ट एज। अब नेक्स्ट, IPv4 कितने बिट का होता है? ये कॉमन सा क्वेश्चन, सिंपल सा क्वेश्चन हर बार ट्रिपल सी एग्जाम में देखने को मिलता है। IPv4 और IPv6 रट लीजिएगा, एकदम बहुत ज्यादा एग्जाम में पूछता है। तो बताइए IPv4 कितने बिट का होता है? 32, 64, 128 या फिर 56? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, 32 बिट का होता है IPv4। IPv4 और IPv6 ये दो चीजें हैं, दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। ये इंटरनेट प्रोटोकॉल के वर्जन हैं। तो IPv6 पूछता है तो 128 बिट का होता है IPv6 और IPv4 32 bit का। अब नेक्स्ट, इंप्रेस का अधिकतम जूम कितना होता है? 100, 200, 400 या फिर 500? अब क्वेश्चन को आप देख रहे होंगे तो बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज होंगे कि सर अब इसमें हम राइट आंसर क्या टिक करें, क्योंकि इंप्रेस का जो मैक्सिमम जूम है वो कितना होता है? 3000% होता है। मींस अधिकतम आप 3000% जूम कर सकते हो। तो यहां पर आप देख लो मैक्सिमम वैल्यू कितनी है, तो दिए गए ऑप्शन के अकॉर्डिंग इंप्रेस का मैक्सिमम जूम कितना हम कर पाएंगे, यहां से 500 कर पाएंगे। इसीलिए इसका राइट आंसर आपको टिक करना है 500। ठीक है, जब ऐसा कोई क्वेश्चन देता है और आप जानते हैं कि इसकी मैक्सिमम वैल्यू जो दी गई वैल्यू है उससे ज्यादा है, तो वहां पर जो सबसे बड़ी वैल्यू है वही आपको टिक करनी होती है। अब नेक्स्ट, विभिन्न कंप्यूटर सिस्टम के प्रसंस्करण की तुलना से एक जुड़ा शब्द कौन सा है? MIPS, EFTS, CFPS या MPG? Exam में कई सारे नए क्वेश्चंस भी देखने को मिले हैं जो आपके साथ हम डे टू डे डिस्कस करते रहेंगे। तो यहां पर बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर कि विभिन्न कंप्यूटर सिस्टम के प्रसंस्करण की तुलना से जुड़ा एक शब्द कौन सा है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? MIPS। ठीक है, MIPS क्या होता है ये सब कुछ मैं एक्सप्लेन करके आपको बाद में समझाऊंगा। अभी यहां पर राइट आंसर आप नोट कर लीजिए MIPS। अब नेक्स्ट, Libreoffice राइटर में प्रयुक्त डिफॉल्ट फॉन्ट क्या है? यहां पर थोड़ी सी मिस्टेक हो गई, यहां से इसको हटाना होगा, right after cursor. LibreOffice Writer में प्रयुक्त डिफॉल्ट फॉन्ट नेम क्या है? राइटर की डिफॉल्ट फॉन्ट नेम क्या है, कैल्क की क्या है और इंप्रेस की क्या है, आपके एग्जाम में काफी पूछा जाता है। तो यहां पर हम ओपन कर लेते हैं राइटर को, फाइल पे जाएंगे, न्यू पे जाएंगे, टेक्स्ट डॉक्यूमेंट पर क्लिक कर देंगे तो यहां पर लिब्रे ऑफिस राइटर आपका ओपन हो गया।
जूम कर लेते हैं तो यहां पर जब आप जाते हैं फॉन्ट ग्रुप में तो यहां पर फॉन्ट नेम देखिए दिया गया है लिब्रेशन सेरिफ। ये Libreoffice राइटर का बाय डिफॉल्ट फॉन्ट नेम होता है। ऐसे ही जब आप कैल्क का उपयोग करते हैं तो कैल्क में देखिए बाय डिफॉल्ट फॉन्ट नेम इसका क्या होता है, लिब्रेशन सैंस होता है। तो दोनों को नोट कर लीजिएगा, राइटर का लिब्रेशन सेरिफ और कैल्क का लिब्रेशन सेंस होता है। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी लिब्रेशन सेरिफ। अब नेक्स्ट, किस मेमोरी को बार बार रिफ्रेश करना पड़ता है? S RAM, D RAM, E P ROM या फिर इनमें से कोई नहीं। देखिए बार बार उसी को रिफ्रेश करना पड़ेगा जो चेंज होता हो। अगर कोई दीवार स्थिर है तो उसको क्या हमें देखना पड़ेगा कि कहीं ये अपनी जगह से हटी तो नहीं? लेकिन टेबल है, टेबल स्थिर नहीं है, उसको हम आगे पीछे कर सकते हैं, तो आप चेक कर सकते हैं ना कि भाई कहीं किसी ने आगे पीछे तो नहीं किया। कहने का तात्पर्य यह है कि जो चीज डायनेमिक होगी, चेंज होने वाली होगी, उसे हमें रिफ्रेश करना पड़ता है। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी डी रैम। अब triple c exam में डी रैम का फुल फॉर्म भी पूछता है, तो डी रैम का फुल फॉर्म होता है dynamic random access memory. RAM का full form random access memory और डी रैम का डायनेमिक रैंडम एक्सेस मेमोरी। ऐसे ही एस रैम का फुल फॉर्म भी triple c exam में काफी पूछता है, तो इसका फुल फॉर्म होता है स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी। क्या होता है बच्चों? Static random access memory. EPROM का फुल फॉर्म भी काफी पूछता है, तो रोम का फुल फॉर्म होता है read only memory, P ROM का प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी और ईपी रोम का erasable programmable read only memory. क्या होता है? Erasable programmable read only memory. Note कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है, सिंपल सा क्वेश्चन है लेकिन एग्जाम में काफी अभी काफी पूछता है। अब नेक्स्ट, F5 से स्लाइड ओपन किया जाता है। एक चीज एग्जाम देते समय आपको ध्यान में रखनी है, इसमें ट्रू एंड फॉल्स के जो क्वेश्चंस हैं, कभी-कभी ए ऑप्शन में ट्रू दिया होता है और बी में फॉल्स, कभी-कभी ए में फॉल्स और बी में ट्रू, और टिक आपको ऊपर साइड में करना होता है। इसीलिए यहां पर आप ध्यान दीजिएगा कि ए में फॉल्स लिखा है कि ए में ट्रू लिखा है। तो यहां पर पूछा है कि F5 से स्लाइड ओपन किया जाता है, तो बिल्कुल फॉल्स है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट फॉल्स। अब next, IMEI stand for, IMEI का फुल फॉर्म क्या है? Internet mobile equipment identity, international mobile equipment identity, international mobile equipment identify या फिर इनमें से कोई नहीं।
एक क्वेश्चन मैंने कल आपको बताया था कि आईएमईआई का फुल फॉर्म क्या है, आईएमईआई का उपयोग क्यों करते हैं और आईएमईआई कितने डिजिट का होता है, और एग्जाम में आज पूछा भी गया था कि आईएमईआई का फुल फॉर्म क्या है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option second, international mobile equipment identity. अब इससे संबंधित एक क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि आईएमईआई कितने डिजिट का होता है, तो 15 डिजिट का एक कोड है जो गुम हुए मोबाइल की खोजबीन करने का काम करता है। तो एक क्वेश्चन ये भी पूछ लेता है कि गुम हुए मोबाइल की खोजबीन करने के लिए किसका उपयोग करते हैं, तो आईएमईआई नंबर का करते हैं। अब नेक्स्ट, इक्वल एबीएस minus one fifty point five nine का मान क्या होगा? 150.59 माइनस 150.59, 150 या माइनस 150.00, बताइए क्या होगा इसका मान? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट 150.59, क्योंकि एबीएस फार्मूला माइनस संख्या को प्लस में कन्वर्ट करता है, तो यहां पर माइनस 150.59 प्लस 150.59 हो जाएगा। अब next, CHAP more secure than PAP, बताइए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका कि क्या CHAP PAP की तुलना में अधिक सिक्योर होता है? तो बिल्कुल सही है, ऑप्शन फर्स्ट इज राइट। अब नेक्स्ट, सीईओ का फुल फॉर्म क्या है? Chief executive office, chief executive officer, chief expenses officer या फिर इनमें से कोई नहीं। सीईओ आप सभी जानते हैं ना, जैसे एग्जाम में क्वेश्चन में पूछता है कि गूगल के सीईओ कौन है, फेसबुक के सीईओ कौन है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option second, chief executive officer. अब next, rehearse time will start counting in units. आपने Libreoffice इंप्रेस के अंतर्गत स्लाइड शो बनाते समय रिहर्स टाइमिंग का उपयोग किया होगा, तो यहां पर यही पूछ रहा है कि रिहर्स टाइम में जो काउंटिंग है वो किस यूनिट से स्टार्ट होती है, मिनट से, मिनी सेकेंड से, आवर से या फिर सेकेंड से। तो इंप्रेस में या पावर पॉइंट में अगर आपने स्लाइड्स बनाई होंगी तो वहां पर रिहर्स टाइमिंग का आपने उपयोग किया होगा, तो जो काउंटिंग की यूनिट है वो वहां पर सेकेंड होती है। Option D is right. अब नेक्स्ट, विंडो 10 में विंडो की प्लस आई किसकी शॉर्टकट की है? मीन्स विंडो के साथ में आई का उपयोग हम किसके लिए करते हैं? ब्राउजर के लिए, सेटिंग के लिए, फाइल एक्सप्लोरर के लिए या फिर रीस्टार्ट के लिए।
तो विंडो की प्लस आई का उपयोग वहां पर सेटिंग के लिए किया जाता है। Option B is right. अब नेक्स्ट, पोस्ट इन्फो ऐप किस विभाग द्वारा जारी किया गया? डाकघर, रेलवे, इंटरनेट या इनमें से कोई नहीं। पोस्ट इन्फो सिंपल सा क्वेश्चन है, नाम को ध्यान से पढ़ेंगे तो ऑटोमेटिक आपको आंसर मिल जाएगा। अर्थात पोस्ट इन्फो ऐप जो है ये डाकघर का है, मीन्स पोस्ट ऑफिस के द्वारा जारी किया गया। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, डाकघर। तो आज की क्लास में बस इतने ही क्वेश्चंस। आशा करता हूं कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching my video. फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नई अपडेट के साथ, नए क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए बाय।